बहुत ही क्रिस्पी करारी गर्मा गर्म आटे से बनी हुई Sweet Corn Paratha की रेसिपी आपके लिए लेकर आई हूँ फ्रेंड्स। हेल्दी होने के साथ साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी है। ब्रेकफास्ट हो, लंच या डिनर या बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में देना हो, सभी के लिए परफेक्ट रेसिपी है। सारे टिप्स शेयर करूँगी फ्रेंड्स, जिससे आपके पराठे बिल्कुल भी नहीं फटेंगे।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मीता। मेरे चैनल Cook With Meeta में आप सभी का तहे दिल से स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे मेरी आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं।
सबसे पहले मैं एक बाउल में दो कप गेहूँ का आटा ले रही हूँ। आटा की जगह आप मैदा भी ले सकते हैं या आटा और मैदा दोनों मिक्स करके भी ले सकते हैं, पर मैं इसे गेहूँ के आटे से बनाऊंगी, बिल्कुल हेल्दी तरीके से। अब इसमें हाफ टी स्पून अजवाइन को हाथों से क्रश करके डालूँगी। टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दूँगी नमक। अब ये दूध के ऊपर जो मलाई जमती है ना, वही डाल रही हूँ, एक टेबल स्पून। फ्रीज में था इसलिए जमा हुआ सा लग रहा है। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। जैसे मैंने यहाँ पे मलाई डाली है, आप इसकी जगह घी या रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं। आटे के साथ मलाई को अच्छे से इस तरह से मसलते हुए मिक्स करूँगी। आटे और मलाई को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर एक सेमी टाइट डो बनाऊंगी। पानी आप नॉर्मल टेम्परेचर का ही लें। मैंने उसी कप से पानी लिया है जिससे आटा लिया था। और देखिए आटे को हमें बहुत अच्छे से नीड करना है। इस तरह से मुट्ठी बांधकर नीड करेंगे ना तो हमारा डो स्मूथ बनेगा। और ये देखिए ये सेमी टाइट डो बन गया है। हमें इतना ही सॉफ्ट आटा लगाना है, इस बात का ध्यान रखें। और ये मेरा एक कप पानी में वन फोर्थ कप पानी बच गया है। अब मैं इसे दस पंद्रह मिनट के लिए ढक कर रख देती हूँ सेट होने के लिए। तब तक मैं इसकी स्टफिंग बना लेती हूँ। यहाँ पर मैं ये एक कप बॉईल किया हुआ स्वीट कॉर्न ले रही हूँ। दो कप आटे के लिए ये एक कप स्वीट कॉर्न सफिशिएंट है। फ्रेश स्वीट कॉर्न को बॉईल कर लिया था मैंने। अभी इसे दरदरा ग्राइंड कर लेती हूँ। अगर चॉपर हो तो उसमें भी चॉप कर सकते हैं। और ये देखिए मैंने इसे दरदरा ग्राइंड कर लिया है। पल्स मोड पर एक दो सेकंड के लिए दो तीन बार ग्राइंड करेंगे ना तो इस तरह का दरदरा ग्राइंड हो जाएगा। ये एक प्याज है बारीक कटा हुआ, ये हाफ शिमला मिर्च है बारीक कटा हुआ, लगभग हाफ बाउल के करीब। कॉर्न के साथ शिमला मिर्च का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा होता है, तो आप शिमला मिर्च ज़रूर डालें। एक छोटे साइज़ के गाजर को मोटे वाले ग्रेटर से ग्रेट करके ले रही हूँ।
अब ये 100 ग्राम पनीर है जिसे ग्रेट कर लूँगी। इसे भी मोटे वाले ग्रेटर से ग्रेट कर रही हूँ। अब ये बारीक कटी हुई धनिया पत्ती ले लूँगी। एक हरी मिर्च को बारीक काट कर ले रही हूँ। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, half teaspoon chilli flakes, one four teaspoon काली मिर्च का पाउडर है। ये एक टीस्पून Oregano डाल रही हूँ। आप इसकी जगह मिक्स्ड हर्ब्स भी ले सकते हैं। स्वीट कॉर्न में इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है और ये मैं एक टीस्पून Chaat Masala डाल रही हूँ। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ये बहुत ही हेल्दी और अमेजिंग टेस्ट वाला स्टफिंग बनकर तैयार होता है। कभी-कभी चावल दाल या रोटी सब्ज़ी खाने का दिल ना करे तो ये sweet corn paratha best option है, जो काफ़ी टेस्टी लगता है खाने में। स्टफिंग को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है तो अभी इसे साइड में रखती हूँ।
पंद्रह मिनट हो गए हैं तो मैं आटा देख लेती हूँ। आटा अच्छे से सेट हो गया है तो मैं एक लोई ले लूँगी। जितना में एक paratha बन जाए उस हिसाब से आप लोई ले लें। हथेलियों के बीच रखकर गोल कर लूँगी। ये मेरी लोई बन गई है। अब इसे सूखे आटे में कोट कर लूँगी। एक्स्ट्रा सूखा आटा हटा दूँगी और इसे बेल लूँगी। अगर ज़रूरत पड़े तो बेलते समय बीच में हल्का सा सूखा आटा लगा लें। इसे रोटी से हल्का सा मोटा ही रखेंगे। देखिए, इतना ही मोटा रखना है हमें। अब इसके ऊपर ये स्टफिंग रख दूंगी। दो तीन चम्मच ही इस पर स्टफिंग रखें। अब इसे ट्रायंगल शेप दूंगी क्योंकि मुझे ट्रायंगल शेप का ही paratha बनाना है। आप स्क्वायर या रेक्टेंगल शेप का भी बना सकते हैं। अब मैं इसके ऊपर ये थोड़ा सा चीज़ ग्रेट करके डालूंगी। स्वीट कॉर्न के साथ चीज़ का फ्लेवर वाकई बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है। बड़े हो या बच्चे, सभी को इसका फ्लेवर काफ़ी अच्छा लगता है। पर अगर आप चाहें तो चीज़ स्किप भी कर सकते हैं। अब एक तरफ से फोल्ड कर लेती हूँ। हल्का सा साइड में पानी लगा दें। अब इस तरफ से भी फोल्ड कर लूँगी और दोनों एजेस चिपका दूँगी ताकि स्टफिंग बाहर नहीं निकले। अब नीचे की तरफ भी पानी लगाकर अच्छे से सील कर दूंगी। और देखिए, इस तरह का ही ट्रायंगल शेप का paratha बनाना है। अगर आपको थोड़ा मोटा जैसा लगे तो हल्का सा सूखा आटा लगाकर हल्के हाथों से बेल लें। बिल्कुल हल्के हाथों से ही बेलना है आपको। अगर बेल नहीं सकते तो इस तरह से हाथ से हल्का हल्का प्रेस कर दें, जिससे paratha हल्का सा पतला हो जाता है। और अब इसे पहले से गरम तवे पर डाल दूंगी। फ्लेम अभी मीडियम रखेंगे। एक तरफ से होने देती हूँ।
थोड़ी देर के बाद अब इसे पलट दूंगी। देखिए कितना अच्छा सा गोल्डन कलर आया है इसमें। इसी तरह दूसरी तरफ भी होने देती हूँ। जब दोनों तरफ से लाइट गोल्डन स्पॉट आ जाएंगे ना पराठे पर, तब आप इस पर घी या रिफाइंड ऑयल डालें। अभी स्पैचुला से किनारे किनारे पराठे को दबाते हुए सेकूंगी ताकि paratha किनारे से कच्चा न रहे। और देखिए कितना अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है पराठे में। तो इस स्टेज पर फ्लेम लो कर दूंगी। अब मैं इसमें घी डालूंगी। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल या बटर से भी सेक सकते हैं। आगे पीछे दोनों तरफ से अच्छे से सेक लूँगी पराठे को। और देखिए कितने अच्छे से फूल रहा है ना paratha. इसी तरह से उलटते पलटते हुए क्रिस्पी होने तक paratha सेक लिया है मैंने। देखिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ। अब इसे प्लेट पर निकाल लेती हूँ। इसी तरह मैं सारे पराठे सेक लूँगी। और देखिए कितने क्रिस्पी बने हैं ना ये पराठे। पराठे के ऊपर ये सेकी हुई मिर्च रख देती हूँ। अनियन के कुछ स्लाइस रख दूँगी। ये हरी चटनी और ये दही। ऐसी खाने की प्लेट देखकर तो किसी की भी भूख बढ़ जाएगी। गेहूं के आटे से बना हुआ ये Sweet Corn Paratha आप सभी को बहुत पसंद आएगा। और स्वाद का तो खैर पूछिए मत, इतना शानदार टेस्ट है ना इस पराठे का कि आप इसे हमेशा बनाना पसंद करेंगे।
अगर आपको मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आती है फ्रेंड्स, तो एक लाइक कर दीजिएगा मेरी मोटिवेशन के लिए और अपनी फैमिली, फ्रेंड्स और सोशल मीडिया पर ज़रूर शेयर कर दें। मुझे आपके सपोर्ट की बहुत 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 ही ज़्यादा ज़रूरत है फ्रेंड्स। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.